नमस्कार विद्याती मित्रो अत्यार सुंधी ना लेक्चर माँ आपने लाइन ना पेरामीटर्स जोया एना पर असर करता बदा परीबड़ो जोया साथे साथे मिडियम, लोंग औने सोट ट्रांस्मीशन लाइन वीसे खायाल लिदो औने अने हा मीत्रो हूँ, जी अत्यार आमे तमनीचे करावी रैयाची अगत्याना जी प्रस्न हो छे अने तमने समझाई सके ते बाचे एज करावी रैयाची कोई कवस्तो बहो तॉफ छे के जैनी बहुँ आटी ज़रूर नथी अत्यारी एक्जाम मा warp to तो तम्हें सेल्फ स्टडी करी ले जो औने जो तमने जो ख्याल ना पड़ी एनी अंतर तो तम्हें पर्ष्णली बने कॉंटेक्ट करी ले जो तो एना भी से हूं तमने ख्याल आपी देश अवे जे लास्ट टोपिक छे अपड़ो इना सोट क्वेश्चन माँ डियारेक अपड़े एने लही ले ले शूं अने बहु थिरूटिकल छे अने बेथी त्रण एका दुख मांक्स नों कदज कोई नानो प्रस्णे माथी पूछाई सके तो पहले लुँ छे एलेक्ट्रीकल पावर गरिड तो सवुथी पहला तो पावर गरिड में थामने फॉर्स्ट लेक्चर माँद समझावी दो मितनो पावर गरिड भी से पावर ग्रिड इतले सुझे एक सेंट्रल गवर्मेंट द्वारा संचाली संस्ता चे कि जी आखा इंडिया नूँ संचालन करे छे इलेक्टिसिटी नूँ मैं तमने समझाई तू कि आपणों जी इंडिया छे इंडिया नूँ जी नक्सो छे त्यां अलग-अलग ग्रिड मा निर्मन दहलोँ जया त्यां अउपर नजी आखऊ भाग छे त्यां नोर्थ ग्रिड साथे साउथ ग्रिड साथे वेस्ट और में इस्ट 2 अनि बिज एक वधारानी ग्रिड छे जे पांचमी ग्रिड किवामावावा छे जेने नोर्थ इस्ट ग्रीड के वा कि अवेस्ट जों जे भावर जों गुजरात ने आज नने दिवसभी माठे अटलो पावर थ tud जो इसे, तो एक काम कुण कर से, पावर गिड कर से, पावर गिड सूँ कर से, कि स्टेट नहीं आपी देसे, और स्टेट पासे त्याँ SLDC कर से, स्टेट लोड डिस्पेच सेंटर, स्टेट लोड डिस्पेच सेंटर, स्टेट लोड डिस्पेच सेंटर, SLDC, short form पन खास द्यान राग जो MCQ माटे बाउज अगत्याना छे बराबर छे, तो आँ SLDC सूँ कर से, कि जए त्यानी distribution company छे, transmission company छे, इने ए प्रोवाइड कर से तो आम आपने ओल्डेडी में समझु दे तम है पल्ला लेक्चर नियांदर क्लास माँ आपने लीच छे बराबर छे, तो इना प्रश्णों जो ही हैं आपने, तो electrical power grid नी द्रश्टी आपना देश कया भावगों माँ वेचायलो छे तो western, northern, southern, eastern और नर्थ east और 5 रिजिनों में थम ने किधा था ये 5 रिजिन मां बठाई लो शे उब्रदेश थे ले लोड डिस्पेज सेंटर बददा श्टेट मां पोत पोता थे लोड डिस्पेज सेंटर शे तो रहो के गुजराट शे तो गुजराट नी SLDC है से मध्यप्रदेश चे तो मध्यवरदेश ने SLDC चे तामिल नाड़ो चे तो तामिल नाड़ो चे तो आम बद्धा SLDC जे स्टेट लोड डिस्पेच सेंटर चे ए बद्धा ना मुख्या कार्यों चे तेनी बाद करें तो पहलो सिस्टम नी अंदर जनरेशिंग स्टेशन नू संकलन करूं एडले के जे तारो के गुजरात नी अंदर जटला पन जनरेटिंग स्टेशन चे नाना मोटा तारो के अदानी टाटा पची नानी नानी कंपनियों पासे पोताना घणा बदा पावर प्लांट नू संकलन करूं जे कि तारों के आखा गुजरात नी बात करी हैं तो गुजरात नी अंदर कितला बदा जनरेशन चे तो अब दा जनरेशन ने भेगा करी आने इनू ट्रांस्मीशन एक साथे करी आने डिस्टिबूशन सर्खी रीते आने व्यवस्तित रीते थाई सके जिनना काने इफीसिंसी मा आपड़े वधारों माड़े पहलों कामा आचे बीजू जे सिस्टम ना एक्क्यूपमेंट ना रिपर मेंटेननस टेस्टिंग वगेरेम ना आउटेज नी व्यवस्ता करी आनो मतला बेडले के जा आखी सिस्टम मा रहेलों जे के तारों के कई ट्रांस्मेंशन लाइन नू जे त्यारे एक मोटा तालू को के जिलू आखो बंद थाई सके छे तो आउँ ना था एना माटे एक सेंटरलाइज सिस्टम जे के लोड़ी सेंटर ने बद्दी माहीती होए के कई लाइन नू ट्रांस्मेंशन लाइन नू मेंटेनस क्या रहे थाई हुशे ए बद्दू सुचनाव आपवी आने ओपरेशन नी सुचनाव आपवी वित्रो सक्टी माटे ए त्रीजो पॉइंट छे ने बहु जगत यानों छे कानके तमें जानों जो के क्यारे कोई लाइन ने चालू करवी के बंद करवी एक जगिया थी थाई तो ख्याल पड़े के तारो के कोई ट्रांस्मीन्शन लाइननों मेंटरनस थाई रहे हुछे त्यां तो एक ट्रांस्मीन्शन लाइन आजो बाजो ने कोई पंण लाइन त्यारे एक्टिवेट ना होए तेनू खास ध्यान राखू जरूरी छे बड़ाबर छे तो आ बद्दा जे ओप्रेशन्स छे एक जगिय जो संट्रलाइज थाए, यह लोड डिस्पेस सेंटर द्वारा जो थाए, तो यह काम सरखिरी ते थाई सके छे, पाची, इमर्जंसी पाची, अथवा डिस्टर्बंस पाची, सिस्टम मूर्स थी ती मा जल्दी थी आवेने, तेना मा तेना पागले आलेबा, घनीवार के कवर करी यह सिस्टम ने, यह लोड डिस्पेस सेंटर नू मुख्य वर्क होये छे, तो आम आ चार मुद्धाओ जे छे, तेना उपर आपने चर्चा करी, आने, मैं इन मुद्धासा ना चे, लोड डिस्पेस सेंटर ना चे, तो तम ने आ मुद्धो लही सको छो, इना पाच इक्विजिशन ने डिले के डेटा नी बहुँ जरूर छे, तारो के उनाडानो समय छे, सियाडानो समय छे, तो हर एक दीवसों मा, बद्धायनो लोड अलग अलग होई छे, तारो के सियाडानी बात करी हापने, तो सियाडा मा पंखान जरूरत नथी होती, तो अब दा अखा SLDC ने एक साथे जोड़े छे, के अखा गुजरात नी अंदर केटलू जनरेशन था ही रूचे, केटलू डिस्ट्रिबूशन था से, केटलू ट्रांस्मिशन था से, तो इन्हों एक सेंट्रलाइज एक कंट्रोल सिस्टम होई, के त्यां थी हाबद होतात होई, पाछी में मसीन इंटरफेस, मसीन इंटरफेस नो मतलब के जटलापन मसीनों त्यां काद है रत छे, बद्दा मसीनों ने एक साथे इंटरफेस करिये और डिटा कलेट करवानु जे, पाछी नेक्स चे, डिस्पेज सेंटर मां वपराती लोड डिस्पेज टेकनिक ना नाम, ये कया टेकनिक थी लोड डिस्पेज करवा मा वेचे, लोड डिस्पेज, उज़राती मा जाई है तो लोड इटले आपड़े इलेक्रिकल पावर छे, डिस्पेज करवा, इटले मोकल वो, बराबर, तो पहलो चे, लोड फोर्कास्टिंग, लोड नू सिडियूलिंग, सिस्टम रे रेगुलेट करवानी, अने स्वीचिंग करी अने इने ओपरेट करवानू, अने लोगिंग करी अने पावर ने आपई देवानू, बराबर छे, लोड डिस्पेज सेंटर मा में में मसीन इंटरफेस मा उप्योग मा लेवा था चार एलिमेट जणावो, में केटला ओपरेटर, नो कंसोल, कैथोड रेट्यूब, कंट्रोल सेंटर एक्यूपमेंट अने करजर कंट्रोल, अने एक्यूपमेंट हो छे के में मसीन जचे तेना इंटरफेस मा काम आवे छे, बराबर छे, कैथोड रेट्यूब इलेके CRT बराबर ओड टीवी जवाज ये सेट तो पहली डेली लोग शेट, कैटला मेगावोट आपड़े आपडा घर माजे सपलायावे चे ने आपड़े किलो वोट आवर मा गणतरी करीँ जी, जर रे आखा स्टेट नी बात आवे तो किलो वोट नी जगे मेगावोट मा गणतरी थाती ओछे, तो मेगावोट नू पावर पाच्छो आपने लई यह ची है तो आप बद्दाय नो एक मीटरिंग जे थतू इने चेंज गरवानु बीजी पार्टी ने कोई ने सप्लाई आपने एनरजी करता हुए तारो कि आपने पोता नो जनरेटिंग स्टेशन जे तो कोई बीजा ने आपने सप्लाई करता ह तो आपने ध्यान रागे रिसीविंग स्टेशन जे छे तेनो लोड यह लेके जे संडिंग एंड धी करी ना रिसीविंग एंड मा पड़े नो चेक थाए जे तीक तमने ख्याल पड़े कि त्या लोसीस के त्लो थे हो चे नेक्स्ट छे के लोड डिस्पेस सेंटर मा देली लोग सीट अने फ्रिक्वंसी डेटा सीट नोध गर्वा मा आवती विग्वतो खई के छे तो यह फहलू चे जनरेशन नू डेली सीट है जनरेशन नू डेली सीट हे लेके स्टेशन नू नाम होय, दरेक कला के थातो जनरेशन होय त्यां इन्टर कनेक्शन साथे ने ट्रांजेक्षन होए, लगे, श्ट्येशन नू पेलू नाम लखी ना, ए किया श्ट्येशन मा केटलो पावर त्यां थी जनरेट धायँचे, पाशी इन्टेर कनेक्षन घे अद्ट्रांजेक्षन होए, अनि सिस्टमनू कुल प्रोडक्षन अनि सिस्टमनो लोड, अपने बे अलग-अलग सीटो थी अपने त्या डेली लोक सिट अने फ्रिक्वंसी लोक सिट जे लोड डीसपे सेंटर नो में अप्रेशन थतू होई छे तेन आवे से ख्याल दीतो तो मीत्रो तमने बुक नी 5-đजेशने खास देन रागजो कि तमने कैरेक समाए खो हो और फाफ्ट तमने रिवीजण जरे करुऊ होने ते हरे बुक नी 5-ट नम औरे जोगाण पुक नी पाज्ण जोजो तक बतावों छेओ चेओ बुक नी पाचछड तमें जो सो तो टूका प्रश्णो तमने आपेला छे टूका प्रश्णो आने तेना उत्तर पन तमने आपे दिता छे तिया तो आना ते तमने डेरेक्ट माही ती में जेविए ताजे आजे आपडे अत्यारे 4-5 लेक्चरस ने अंदरा चेप्टर आपडे पूरू करी हुथे बेजिक जे मुद्धा हुआता ने बद्धा भी जैसे पहलो कोशन चे के ट्रांस्मेशन लाइन माटे ना इंडक्टन्स प्रती फेज माटे नू सुत्र सो दो तो आपनों सुत्र चे आपनों सुत्र याद हो तो एक mcq-soul बराबर चे अभी रिदे लाइन ट्रांस्पोस करी है तो लाइन ट्रांस्पोस से ना माटे था ये चे आने इना माटे था ये तो सुन था ये तेनों प्रस्णा लाइन ट्रांस्पोस दर्शाओ तो स्केच आपने जोए तो उनके A कंड़ेक्टर ये था ये तो होए B आभी रिदे चे ये तो होए C चे ये तो होए ऐल्डेड ये बद्धा मुद्धा हो डिसकस कर लिता चे जेना सम्पूरु ना टूकमा मही थी आपने लिया से asymmetrical होते इनों बचे इनों spacing के हूँ होए थापड़े इदो ने केत्राँ एत्राँ एत्राँ जे diameter छे इनों गुना कारने इनों घन मूड ले लेवानू पाची single page line होते इनों capacitance नों सुत्रा केटलू शे तो direct तमें आजो मुदा करो तो MC क्यों तमारा solve देजे charging current line ना performance जे चे कहा कहा performance जे डिरेक अभी क्यो line parameter मा current voltage डोपा ने power factor ने efficiency ने असर हो जे चे ते डिरेक असर हो तमने खबर पड़ी जे से already बद्ध बदू discuss कर ले जो आपड़े end capacitance, nominal, nominal t, nominal pi आब दी method जो इली दिया आपड़े बराबर, तो आम पाचड जे तमने चेप्टर पूरू था ये तियारे तमने end मा बद्धा questions आपेला जे ये बद्धा questions ने निहाड़ी ले जो तो तमारा अक्षू chapter देजे जेसे, अने mid semester माटे तो खास करी ने आ पाचड ना मुद्दा हो जे तमारे जो आना जे तो आसा राखो चू कि तमने ख्याल पड़ी गयों से ये आपड़ू बिजू chapter पूर था ये फरी मने सू तरीजे चेप्टर साथ है धन्यवाद मित्रों अने ए दर्मियान तमने कोई पन डाउट थता हो है तो मने personally contact तमें करी सको चू तन्यवाद